हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम मतलब 10 ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखने वाले PBKS vs RCB यानी Punjab Kings versus Royal Challengers Bangalore की, जो कि कल दोपहर को साढ़े तीन बजे रहेगा और दूसरा भी मैच यहाँ पर रहने वाला है साढ़े सात बजे, जिसकी भी टीम मैं आपको ज़रूर देने वाला हूँ दस टीमें। अभी फिलहाल इस टीम को हाईलाइट करके दिखा दिया था PBKS vs RCB, उस पर क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने टीम नहीं बनाई तो नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और अगर आप my team पर जाते हैं तो वहाँ पे भी आपको मल्टीपल टीम बनाना थोड़ा आसान होता है, वहाँ पे भी क्रिएट टीम कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ऑलरेडी मैं वहाँ पर दस टीमें बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके प्रीव्यू करके आपको दिखाऊंगा मैं सभी दस टीमें और my team पर जाके। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं और my team पर क्लिक करते हैं और डबल हेडर का जो पहला मैच है उसकी दस टीमें देख लेते हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो जय शर्मा को मैं इस टीम में लूँगा एज विकेट कीपर, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। इसके अलावा Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis तीन अच्छे खासे बैट्समैन मेरे पास रहेंगे। और सबसे बड़ी इस टीम की जो ताकत रहेगी वो है allrounders Maxwell, Sikandar Raza, M Short, Sam Curran, Hasaranga. इस तरह से पांच ऑलराउंडर है हमारे पास जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट दिला सकते हैं। मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है, गेंदबाजी काफ़ी बढ़िया कर सकते हैं, तो इन दोनों को एज अ गेंदबाज मैं यहाँ पर चूज़ करने वाला हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है जो कि काफ़ी बढ़िया आपको साबित हो सकती है। और सबसे बड़ी बात है कि दोस्तों इस टीम को आप ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग या बड़ी लीग किसी भी लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर अगर बात करूँ कैप्टन की तो फाफ डु प्लेसिस काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है, काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं, तो इनको कैप्टन और विराट कोहली भी काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में लास्ट मैच में तो कुछ कर नहीं पाए थे लेकिन काफ़ी अच्छे रन बना रहे, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो आप यहाँ पर उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं दोस्तों, विराट कोहली को कैप्टन और फाफ डु प्लेसिस को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसी तरह से रखूंगा। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं और सेकंड टीम देख लेते हैं। सेकंड टीम की अगर बात करूं तो दिनेश कार्तिक को यहाँ पर विकेट कीपिंग में लूंगा, बाकी किसी और को नहीं लूंगा। Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis, फिर से मेरे पास तीन अच्छे खासे बैट्समैन है और यहाँ पर मैंने ऑलराउंडर में एक ऑलराउंडर कम कर दिया है, मैक्सवेल, सिकंदर रजा, एम शॉट और सैम कुरन, चार अच्छे खासे ऑलराउंडर्स को ले रहा हूँ और यहाँ पर मैं हसरंगा को ड्रॉप कर रहा हूँ। लेकिन इसकी वजह से मेरे पास तीन अच्छे गेंदबाज हो रहे हैं दोस्तों, वेन पार्नेल, मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह, तीनों ज़बरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों और अच्छी खासी विकेटें इन तीनों को मिल सकती है, तो ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। बात करूँ तो इस टीम के कैप्टन मैंने शिखर धवन को बनाया, मैक्सवेल को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाया, काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है दोस्तों। अभी कुछ दिनों तक तो ऑरेंज कैप में शिखर धवन नंबर वन पे थे, अभी फ़िलहाल वो लास्ट मैच खेल नहीं पाए, इसीलिए उनसे वो छीन गई है, लेकिन काफ़ी बढ़िया है। मैक्सवेल भी लास्ट मैच में काफ़ी खतरनाक परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों, कर चुके हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फायदेमंद रहेगा। शिखर धवन प्लेइंग इलेवन में रह सकते हैं, ऐसे चांसेस है, तो इसीलिए मैं आपको ये रहने वाले इसी नज़रिए से ये टीमें दिखा रहा हूँ। तो अगर आप ये नहीं रहते तो आपको चेंजेस करने पड़ेंगे। चलिए दोस्तों दूसरी टीम भी हमारी हो चुकी है, चलते हैं तीसरी टीम पर और तीसरी टीम देख लेते हैं। तीसरी टीम की अगर बात करूँ तो यहाँ पर पी सिंह को लूँगा एज विकेट कीपर, और उसके बाद Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis और शाहरुख खान, इनको भी यहाँ पर लेना जरूरी है दोस्तों। पिछले दो मैचेस में छोटे छोटे स्कोर किए, लेकिन स्ट्राइक रेट काफ़ी ज़बरदस्त रहा है, तो इसीलिए इनको मैं यहाँ पर शामिल कर लूँगा चौथे बल्लेबाज में। मैक्सवेल, सिकंदर रजा, सैम कुरन, हसरंगा और शाहबाज अहमद, इनको भी हम नहीं भूल सकते दोस्तों, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, लेकिन अभी इतने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है उनका, लेकिन ज़रूर टीम में रखिएगा, हो सकता है ये अच्छा परफॉर्मेंस करे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट दिला दे, तो इसीलिए इनको भी लेना कहीं ना कहीं ज़रूरी है, इसीलिए मैं उनको लूँगा। और सिर्फ अर्शदीप सिंह को इस टीम में एज अ गेंदबाज रखूँगा, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। फिर भी हमारी टीम काफ़ी संतुलित और काफ़ी बढ़िया नजर आ रही है। इस टीम का कैप्टन विराट कोहली को बना रहा हूँ दोस्तों, और सैम कुरन को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों बेस्ट है दोस्तों। विराट कोहली तो अच्छे खासे बैटिंग कर ही रहे हैं, साथ ही साथ सैम कुरन बैटिंग भी ठीक ठाक कर ले रहे हैं, गेंदबाजी भी अच्छी खासी कर रहे हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है दोस्तों। उल्टा करना चाहे तो यहाँ पे भी कर सकते हैं, सैम कुरन को कैप्टन और विराट कोहली को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं। चलिए दोस्तों तीसरी team grand league, small league या बड़ी लीगों के लिए यूज करना कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चौथी टीम की बात करूँ तो चौथी टीम में आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने यहाँ पर जितेश शर्मा को फिर से ले लिया है, Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis फिर से रहेंगे, लेकिन मैक्सवेल, एम शॉर्ट और सैम कुरन तीन ही ऑलराउंडर रहेंगे, जिसकी वजह से मेरे पास चार गेंदबाजी ऑप्शन रहने वाले। Wayne Parnell, Kagiso Rabada को हम नहीं भूल सकते, तो मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह। तो यहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त तगड़ी गेंदबाजी है हमारे पास, जो कि अगर विकेटें लेने में काफ़ी मतलब माहिर सभी गेंदबाज है, तो इन चारों को लेना काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। यहाँ पर थोड़ा हटके यही कर रहा हूँ दोस्तों, एम शॉट को कैप्टन बना रहा हूँ और टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं तो फायदेमंद साबित हो सकता है, और फाफ डुप्लेसिस को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि ये भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में दोस्तों। यहाँ पर एम शॉट को इसीलिए कैप्टन बना रहा हूँ, सब दाव लगाएंगे तो Faf du Plessis, Shikhar Dhawan, Virat Kohli, Maxwell, इन सब पर ज़्यादा दाव लगाएंगे, लेकिन शॉट पर या दूसरे खिलाड़ियों पर ज़्यादा ध्यान नहीं रह जाएगा। तो इस अगर ये ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करा के दे सकते हैं और आपको ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। तो इसीलिए आपको इस टीम को भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ करना है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें ऐसा मैं नहीं कहूँगा, ये भी स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए चौथी टीम हो चुकी है, पांचवी टीम की बात करते हैं। पांचवी टीम में मैं दिनेश कार्तिक को वापस ले रहा हूँ, फिर से चार बल्लेबाज रहेंगे, Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis, Shahrukh Khan. इसके अलावा चार ऑलराउंडर रहेंगे, मैक्सवेल, सिकंदर रजा, एम शॉट और सैम कुरन। गेंदबाजी में दो ऑप्शन रहेंगे, मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह। ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोस्तों और काफ़ी संतुलित भी है और काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मर करने वाले सभी प्लेयर हमने यहाँ पर ले लिए, जिसकी वजह से ये भी टीम ज़बरदस्त बन गई है। इस टीम का कैप्टन मैंने मैक्सवेल को बनाया है क्योंकि लास्ट मैच में काफ़ी ज़बरदस्त इनिंग खेली थी उन्होंने, तो इनको कहीं ना कैप्टन बनाना ज़रूरी है। और शिखर धवन को इनके साथ वाइस कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि ये भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में है।
दोनों बढ़िया खेल रहे हैं दोस्तों। फिर से कहूँगा, आप अगर आप उल्टा करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन आ, मतलब मैक्सवेल को कैप्टन की जगह पे शिखर धवन को कैप्टन और मैक्सवेल को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँगा। काफ़ी बढ़िया टीम है, आप इस टीम को स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए, सभी की लीगों के लिए यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं और छठी टीम देख लेते हैं। छठी टीम की बात करूं तो और भी अलग किया है मैंने, यहाँ पर जितेश शर्मा को लिया है, लेकिन बैटिंग में यहाँ पर Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis और लोमरोर को ले रहा हूँ। आरसीबी के लिए वन डाउन की पोजीशन पर आ रहे हैं मेरे ख्याल से, तो इनको भी कहीं ना कहीं लेना थोड़ा अच्छा रहेगा, सरप्राइजिंग रहेगा दोस्तों, क्योंकि अगर ये अच्छा करते हैं तो काफ़ी कम लोग रहेंगे कि इनको अपनी टीम में शामिल करने वाले। इसके बाद मेरे पास Maxwell, Sikandar Raza, M Short, Sam Curran और हसरंगा, पांच ऑलराउंडर फिर से रहेंगे। और वी वैशाख को मैंने इस टीम में लिया एज अ गेंदबाज, ये भी काफ़ी खतरनाक गेंदबाजी की थी पहले मैच में, हालांकि लास्ट मैच में परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही रहा है, लेकिन पहले मैच में काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी की थी, तो इनको क्या यहाँ पर लेना काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। इस टीम के कैप्टन रहेंगे सैम कुरन और हसरंगा वाइस कैप्टन रहेंगे। सैम कुरन भी और हसरंगा भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर आपको डबल पॉइंट मिल सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। यहाँ पर मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगा कि कैप्टन को वाइस कैप्टन और वाइस कैप्टन को कैप्टन, तब अभी इसी तरह से लगाइएगा दोस्तों, क्योंकि सैम कुरन ज़्यादा बेटर है अगर हसरंगा से देखे तो कंपेरिजन में, तो इसीलिए अगर आप चाहे तो करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगना कहीं ज़रूरत है। इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना भी करे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप करना चाहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, मैं आप पर छोड़ता हूँ। छठी टीम भी हो चुकी है, सातवीं टीम पर चलते हैं। सातवीं टीम की बात करूँ तो यहाँ पर दिनेश कार्तिक को ले रहा हूँ। बैटिंग में फिर से मेरे पास Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis, ये तीन तो हर हर किसी के टीम में रहने वाले दोस्तों। इसके अलावा मैक्सवेल, सिकंदर रजा, सैम कुरन, तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर, और हर्षल पटेल को अभी तक कहीं पे नहीं लिया था। रबाडा, सिराज और अर्शदीप सिंह, ये चार गेंदबाज भी मेरे पास रहने वाले, जिससे आपको काफ़ी फायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। इस टीम को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ। अगर बात करें कैप्टन की तो यहाँ पर सिकंदर रजा को बना रहा हूँ। पिछले मैच में काफ़ी बढ़िया ऑलराउंड परफॉर्मेंस किया था और इनको मैन ऑफ the match मिला था, तो इसीलिए इनको कैप्टन और अर्शदीप भी काफ़ी विकेटें ले रहे, तो इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करके विकेटें लेके दे सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, आठवीं टीम देख लेते हैं। आठवीं टीम में फिर से जितेश शर्मा को ले रहा हूँ, Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis और शाहरुख खान को वापस ले रहा हूँ। इसके अलावा मैक्सवेल, सिकंदर रजा, एम शॉट और सैम कुरन ऑलराउंडर में रहेंगे। When Parnell और अर्शदीप सिंह ये दोनों गेंदबाजी में रहेंगे। तो यहाँ पर काफ़ी अलग टीम बनी है, थोड़ा और भी हटके मैंने किया है।
जो कि यहाँ पर देख सकते हैं कैप्टन मैंने जितेश शर्मा को बनाया है, शायद ही कोई बंदा रहेगा जो कि इनको कैप्टन बनाएगा और विराट कोहली को इनके साथ वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि जितेश शर्मा एक रिस्की पिक जरूर है, रिस्की है कैप्टन लगाना, लेकिन अगर वो अच्छा परफॉर्मेंस कर देना दोस्तों तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने इनको कैप्टन बनाया और विराट कोहली तो सेफ है ही दोस्तों। तो यहाँ पर कुल मिला के इस टीम को भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा नहीं पूरी तरह से कहूँगा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें तो बेटर रहेगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, नौवीं टीम देख लेते हैं। नौवीं टीम की अगर बात करूं तो दोस्तों दिनेश कार्तिक और जितेश शर्मा दोनों को साथ में ले रहा हूं। Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis, Lomror, चार अच्छे खासे batsman, Maxwell, Sikandar Raza, M Short, Sam Curran अच्छे खासे ऑलराउंडर और मोहम्मद सिराज। इस तरह से काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, थोड़ी अलग है, हटके है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं कैप्टन बनाने जा रहा हूँ मोहम्मद सिराज को और सैम कुरन को वाइस कैप्टन। सिराज भी काफ़ी ज़बरदस्त विकेटें लेते रहते हैं, अगर दो तीन विकेट कल के मैच में अगर ले लेते हैं तो आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। और सैम कुरन तो अच्छे खासे है ही, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैं ऐसा कर रहा हूँ, सैम कुरन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। फिर भी यहाँ पर अगर उल्टा करना चाहे तो आप कर सकते हैं, सैम कुरन को कैप्टन और मोहम्मद सिराज को वाइस कैप्टन मैं इसी तरह से रखूँगा। काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर आपको ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए ज़रूर यूज करनी चाहिए। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और दसवीं और आखिरी टीम हम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई है। दसवीं और आखिरी टीम में मैं दिनेश कार्तिक के साथ जा रहा हूँ as a wicket keeper, Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis, उसके अलावा Maxwell, Sikandar Raza, M Short, Sam Curran, Hasaranga और शाहबाज अहमद। तो यहाँ पर मैंने तीन ही बल्लेबाज लिए, लेकिन ऑलराउंडर में आप देख सकते हैं छः ऑलराउंडर ले रहा हूँ जो कि आपको गेंदबाजी भी करके दे सकते हैं, तो इसीलिए छः ऑलराउंडर लेना भी काफ़ी फायदेमंद रहेगा। बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको डबल पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए छः ऑलराउंडर ले रहा हूँ। अर्शदीप सिंह को ही अकेले को गेंदबाजी में ले रहा हूँ क्योंकि इनको एक या दो विकेट कम से कम मिल ही जाते हैं, तो इनको यहाँ पर लेना काफ़ी फायदेमंद रह सकता है। अगर बात करूँ कैप्टन की तो हसरंगा को कैप्टन बना रहा हूँ और सबसे सबसे बड़ी बात दिनेश कार्तिक को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। हो सकता है कल आरसीबी की पूरी टीम जल्दी जल्दी आउट हो जाए और दिनेश कार्तिक अच्छी पारी खेले और इसी वजह से आपको ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर दिनेश कार्तिक को थोड़ा हटके सोच रहा हूँ और रिस्की है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर आप सोच समझ कर कर सकते हैं दोस्तों। आपको अगर नहीं भी करना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन करेंगे तो और अगर सक्सेस हो जाता है तो शायद ही कोई दिनेश कार्तिक पर ध्यान देगा एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। तो इस टीम को भी ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। फिर भी अगर आप करना चाहें तो वैसे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सिर्फ एक ही फैसला है दिनेश कार्तिक को वाइस कैप्टन बनाना, तो वो भी इतना मुश्किल मुझे नहीं लग रहा है। I hope video काफ़ी पसंद आएगा आपको, सभी दस टीमें भी काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसी ही दस टीमें आपको हर मैच की मिलती रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे भी ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे मैं सब्सटीट्यूट किसे किसे बनाया गया है, प्लेइंग इलेवन में क्या चेंजेस हुए हैं और एक आध दो और टीमें स्क्रीनशॉट के जरिए शेयर करता रहता हूँ, तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना भी काफ़ी फायदेमंद रहेगा। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।